नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सुमन भामा और आपका cooking with Suman Bhama channel में स्वागत है। यहाँ मिलकर बनाएँगे सरल और स्वादिष्ट व्यंजन। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं। आज बनाने वाली हूँ मैं आलू और मटर की खस्ता बेहतरीन कचौरी, जिसे आप एक बार बनाएँगे तो आपका बार बार बनाने का दिल करेगा। रेसिपी बताने से पहले मैंने आलू पेटीज और गोंद के हाई प्रोटीन लड्डू की रेसिपी अपलोड कर दी है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। मेरे चैनल पर आप उस वीडियो पर भी अपना खूब सारा प्यार दिखाएँ। तो चलिए चलते हैं इस बेहतरीन और क्रिस्पी कचौरी को बनाने की प्रक्रिया की तरफ। सबसे पहले हम लेंगे हरी मटर। आप चाहो तो इसकी जगह कोल्ड स्टोर वाली भी मटर यूज कर सकते हो। अब हम इसे चॉप कटर में डालकर अच्छे से चॉप कर लेंगे। अब हम एक प्याज और एक हरी मिर्च लेंगे, इसे भी चॉप कर लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। आप चाहो तो तेल अपने अकॉर्डिंग भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसमें थोड़ा सा जीरा और थोड़ी काली मिर्च पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। अब हम इसमें दो चम्मच बेसन डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे। इसमें चॉप्ड हरी मटर डालेंगे। अब इसमें चॉप प्याज और हरी मिर्च डालेंगे। अब मिक्स करते हुए हल्का ब्राउन कर लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। मैंने चार आलू लिए थे, इसे अच्छे से उबाल लिया था। अब हम एक एक करके आलू को मैश करते जाएँगे। अब हम इन सभी को अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो मैंने अच्छे से पका लिया है। अब हम इसमें अमचूर पाउडर डालेंगे। अब इसमें थोड़े सा गरम मसाला डालेंगे। अब इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम मसाले को ठंडा कर लेंगे। हमारी क्रिस्पी क्रंची मटर कचौरी का मसाला बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चलिए चलते हैं सीधा अगली प्रक्रिया की तरफ। हम कचौरी का डो तैयार कर लेंगे। सबसे पहले हम लेंगे एक बाउल मैदा। अब हम इसमें थोड़ी सी अजवाइन क्रश करके डालेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने कचौरी को क्रिस्पी और खस्ता करने के लिए इसमें चार चम्मच देसी घी डाला है। आप चाहो तो देसी घी की जगह तेल भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हमने सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर डो तैयार कर लेंगे। तो मैं भी फटाफट से डो तैयार कर लेती हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो मैंने डो तैयार कर लिया है। आपको डो इतना ही सॉफ्ट रखना है। अब हम आटे की लोई लेंगे, इसकी पतली रोटी बेलेंगे। अब हम इसमें घी लगाएँगे। अब छलनी की सहायता से इस पर मैदा फैला लेंगे। अब हम इसके दोनों किनारों को पकड़ते हुए आपस में फोल्ड कर लेंगे। अब हम इसमें घी लगाकर फैलाएँगे और मैदा डालेंगे। अब हम इसे भी इस तरह बेल लेंगे। अब इसको इस तरह से रोल में बदल देंगे। अब हम इस रोल को बीच में धागे से कट कर लेंगे। अब हम इसे अच्छे से बेल लेंगे। अब हम इसमें मसाला भरेंगे और किनारियों को पकड़ते हुए अच्छे से बंद कर लेंगे। इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें तेल डालेंगे। इसे लो फ्लेम पर गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें एक एक कचौरी डाल देंगे। अब हम इसे ब्राउन होने तक पकाएँगे। तो जैसा कि आप देख सकते हो, कचौरियाँ अच्छे से पककर ब्राउन हो चुकी है। अब हम इन्हें एक एक करके निकाल लेंगे। तो गाइस, हमारे आलू मटर की क्रिस्पी कचौरी बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। आप इसे घर पर एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और आपको अगली कौन सी रेसिपी चाहिए उस पर कमेंट करें। तो मिलते हैं कल नई रेसिपी के साथ। जय श्री राम।